मंदिर के कपाट शीरित काल के लिए बंद कर दिये गए, देखें इस पर एक खास रिपोट भगवान के दारनाध हाम की कपाट विधी विधान से बंद कर दिये गए कपाट बंद होने के अफसर पर करीब बारास और शृधालू ने दर्शन किये 31 अक्ट्यूबर को ओमकार इश्वर मंदिर उखी मट में 6 मा की पूजार सुना के लिए भगवान श्री केदारनाध विराजमान होंगे पंच मुख भोग मूर्ती चल उत्सब विग्रे डोली में विराजमान होकर केदार बाबा शीत कालिन गद्दिस्तल के लिए रवाना हो चुके हैं उखी मट प्रसाशन वार श्री बद्रिनात केदारनाध मंदिर समीती के अधिकारियों की मौजूद्गी में केदारनाध मंदिर के कपाठ बंद कर दिये गए बता दे मुख पुजवारी केदार लिंग ने कपाठ बंद होने की पूजा संपन कराई इस मौके पर मंदिर परिशर में करीब 1200 श्रधालू मौझूद रहे इस दोरान केदारपुरी जै बाबा केदारनाथ के जैकारों से गूझ उठी बंबं भोलों के उतकोष्ट के साथ श्रीकेदारनाथ जी की पंचमुखी विग्रह मूर्ती को लेकर डोली ने मंदिर से प्रस्तान किया जो विभिन पड़ावों से गुजरते हुए 31 अक्ट्यूबर कुन के शीत कालिन गद्दे सल ओमकारेश्वर मंदिर उखी मट पहुचेगी रुद्र प्रयाक से रोहित टिमरी की रिपोर्ट